तानगरु गोवन सिंग जी चैनल विच आप जीदा सवागत है और प्यारेओ वीडियो नूँ पूरा जरूर वेख्यो पूर जोर मंगते जिन्डा वीरा पैना ने ए मंग कीती के माता सैव कौर जी और माता सुंदर कौर जी वारे सानो इतिहास पतानी पाईसाव जी जरूर जान करी देओ साड़ी समुची टीम ने पूरा उपराला ते पूरी मेनत लगन दे नाड़ ए असी उलत्था जड़ा कठा कीता है ओ आप जी नन अज सांजा करन जा रहे हैं प्यारे ओ वीडियो पूरी जरूर वेखे ओ लाइक कमेंट करन दी खेचला जरूर करे ओ शेर जरूर करे ओ ता जो होरानों भी इस बारे पता लग सके एस जड़ी कटना है आप जी नन सांजी करन जा रहे हैं ए इतिहास है एक तकरीवन कई लोका नो नहीं पता कई संगता इस तो अनजान हन इस करके किना शेर करन दी सेवा जरूर करे ओ तो प्यारे ओ पहला गल करांगे माता सैव कौर जी दी माता साहिव देवा उनना दा नाम सी ते बाद विच माता सैव कौर दा उनना नू नाम दिता गया ते खाल से दी माता होन दा उनना नू मानवी प्राप तोया है उन्हादा जनम एक नवंबर सोड़ां सो क्यासी इस्वी नू पाई रामू जी दे कर माता जस्देई दी कुखों होया ते रहतास जला जहलम जड़ा के हुन पाकस्तान बेज रह गया है उन्हादा मुडला नाम साहिव देवा रख्या गया रहतास ओपा गामवला शे जिते गुरु नानक देव जी कावल कंदार पिशार नसेरे तो हंदे होए इते कुछ दिन ठहरे सन इते पानी दी थोड़ होन करके चश्मा प्रकट कीता जिसना नाम चोवा सैव करके पर सिद्ध होया इतिहास विचिस्दा वाखुबी जिकर मिलदा है पाई रामू जी रह पर वार समेध जाया कर दे सन समत स्तारां सो चती विच पोठो हार दी संगत नाल आप गुरु गोबन सिंग जी दी दर्शना लई अनांदपुर सैव गए गुरु जी अगे संतान प्राप्ती ली अरदास कीती ते दल विच प्रण कीता जे उनना कर संतान होई ता ओ दे कारेक पुत्तरी एक पुत्तर ने जर्म लेया सत्गरु दी किरपा होई जिना दे ना करमवार साहिव देवाते साहिव चंद रखे गए माता सैव का और दाजड़ा बच्पन बच्पन विच ही प्रभु पक्ती विच लीन और इंदे उनना विच बच्पन तो ही ओ सारे गुंसान जो किसे सदाचारी मनुक विच पाए जान दे थे सडोल शरीर नुरानी आत्मा हस्दा चेरा बोलना विच बेहद मिठास निमरता सवर संतोक ते खिमा आद जिस करके ओ सिर्फ परवार दे ही नहीं पूरे पेंड़ दे हर्मन प्यारे सान ते वेखदी वेखदे ओ वो पूरी दुनिया विच अपने जड़े सुबा आदा चसेमा सी ओब खेरन लगे ये बजपन तों ही गुरू का अरनल जुड़े हो एसी जदों थोड़े वड़े हो एता जब जी सेव रहरास ते कीरतन सोयला ते बहुत सारे शब्द उना कंठ भी कर ले बानी बड़ी ही सेवा कर दे ओ हमेशा गुरू गोवन सिंग जी दियां गल्ला कर दे रिंदे लोक उननों प्यार नल माता जी कहके ही बलोना पसंद कर दे सन जद साहिव देवां वड़े होए ता माँ बापनों इनना दे रिष्टे दा फिकर पह गया बड़ी पाल कीती पर कोई योग वर नजर नहीं आया अपने माबापनों दुखी देखे साहिव देवा ने मन नाल अपने मन ही गुरू गोवन सिंग जी अगे अरतास करके सांजी कीती जड़ी मन दी उनना दे पावना सी क्यांकि ओ अपना रिष्टा किसे होर नहीं गुरू साहिव नाल करना चांदे हन उनना नो लगा के गुरू गोवन सिंग जी उनना नो बुला रहे हन उनना ने अपने माता पिता नो दसेया माता पिता पहला था गुरू साहव दा रुतवा ते अपनी गरीबी हालत देखे सोची पह गए पर साहिव देवां दी दिर्टा देखे ए सारा परवार ते रहतास दिया संगतां स्तारां सो इसवे विच कलंगी तरजी दे दर्शना ले श्री अनंदपुर सहीब जियां सारे परवार ने संगतां ने गुरु साहब तो खंडे वाटे की पाउल लेके सिखी तारन कीती कोज दिन अनंदपुर सहीब विच ठहरन तो पिछों संगतां नाल सला करके पाईरा मुझी ने परे दर्वार विच गुरु जी अगे अपनी स्पुत्री साहब देवा माता सहीब का और दा रिष्टा सविकार करन ली उन्हानों बेन ती कीती गुरु साव ने पहला ही शादी सुधा ते चार सहीब जादें दा पिता होन देना ते साहब देवा माता सहीब का और दा रिष्टा सविकार करन तो ना कर देती पाइ राव सिंग जी जो खंडे वाटे दी पौल तो बाद रामो जी तो पाइ राव सिंग बने ते में उन्ह बेंटी कीती के साहिव देवाना जनम तोही तोहडी हो चुकी है क्योंकि एहे मेरा संकल्प सी के मैं अपनी सुन्तान तोहड़े चरना विछ नवित करांगा हर कोई जानदा है साहिब कार दी इच्छा मतावक असी सारा परवार अपनी सपुत्री दा डोला मन दियां गहराईयां तो आप जी नू अरपन कर चुके यां हुन तुसी बेशाक के सिनू अपने महल बना के रखो चाहे अपनी दासी बना के रखो इस दा डोला के ते होर नहीं जा सकता संगता दी बेंती नू ठुकरा देना गुरू साहिब दे बास विच नहीं सी सारे परवार दे संगत दी बेंती नू मन दे होए परवान कर दे होई गुरू साहब ने इस शर्त रखी के सिर्फ कुवारे डोले दे तो औरते ही साठे मेला मिज रह सकती है अगर इस साहब को और नो मनजूर हो वे तां साहब देवा ने सिरह ला देता वस फिर की सी शर्त अदीन व्या लई व्या हो गया करन ते सारे इज़री दिती रवासी पूरे हो गया खुशिया शागिया माता सहिव को और दा गुरु गोबन सिंग जी नाना अनन्द कारज अनन्द पूर सहिव सन 19 अपरेल 1790 दे दिन सौं बार नो पाव के 1690 वे साखी तों एक साल पिछों किता गया शादी होन तो बार दशमेश पिता जी दे हुकमान सार माता सहिव को और जी ने सारी जिंदगी गुरु साब जी दे पित्र चरना विच ते अनजोड के कुवारे डोले दे रूप विच गुजारी हते कदे भी गुरु दे मैर होन दा अवमान नी कीता एक साल माता जीतो दा दे हाद हो गया माता सहिव को और ने माता जीतो जी दे तिनस पुत्रां दी पर विच्दा जिमा अपने सिर ले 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 अते परवार विच कर दी तरह राच मिच गए माता जी दे मान विच एक पुत्तर दी इच्छा आई जिस्तों गुरू सहिव बेखावर नहीं सन ता उना ने अपने दादी ते उना ने अपने नादी पुत्तर समुचे खालसा पंथ जी दी चोली विच पाके खालसे दी मा होन दा उना नो उच्चा ते सुचा रुतबा बक्षिस कीता हुन उस दिन तो अज तक अमर्त शकाउन उपरंत अमर्त अवला कियानों सिख्या देन समें पंज प्यारे ए बच्चन जरूर केंदे हन के अज तो बार तो हड़ा तार्मिक पिता शिरी गुरू गोबन सिंग जी ते तरमदी माता माता सहीव कार जी जनम तो हड़ा केसगार साहव दाते वासीत उसी अनन्दपूर साहव दे हुए अज तो बार तो हड़ा गुरू परवार वेच जनम हो चुकिया है अनन्दपूर वेच मुगलानाल आखरी लड़ाई लड़ दे समें अनन्दपूर साहव चटन वेले बी दिसंबर 1704 तों लेके शिरी गुरू गोबन सिंग जी दे जोती जोत समाउन तक पाव की सत अकतूबर 1708 इस भी तक दा बड़ा कठन अते दुख दाई समा माता सेव कार जी ने अपनी अकीं देखिया अपने तन पिंटे ते हंडाया पर आप हमेशा अडोल ते चड़दी कला विच रहे कीरत पूर विखे परवार विछोड़े समे माता संदरी जी दो सेव कामा बीबी पाक और बीबी हरदास कार दो सिंग पाई जवार सिंग पाई तन्ना सिंग आप दे छुटे प्राप आई साहव सिंग अते शहीद पाई मनी सिंग जी नाल दिल्य जाके रहाइश गीती उदर चमकार दी जंग वेच वटे दो सहभ जादे अते सरहांदे नवा वजीर खान दे हत्तों दो छोटे सहW जादे शहीद हो जान पिछों गुरु जी मुक्त सर अते मुकसर दी जंगतों बाद दमदमा सहीब तलवंडी सब उपुंचे उते ही दो में मातामा पाई मनी सिंग जी नाल तक्त चिरी दमदमा सहीब इके सरवन सदानी गुरु गोविन सिंग जी कोल फरबरी 1706 नू दर्शना ले पुजिया सार चारे सहीब जादेयानों गुरु सहीब नाल ना देखके मातामा ने पुछेया ता कलंगी तरजीने खाल सेवल इशारा करके अपने पुटर मुखार विन तो यो उचारेया इन पुतरन के सीज़ पर वार दिये सुथ चार चार मुए तो क्या हुआ जीवत कई हजार यते माता सहीब कोर जिनों रस्तेयां दियां उखाणिया करके दिल्ली बापस पेज दिता दमदमा सहीब तलवंडी सापोतों नादेड जान दे समें जिस समें कलंगी तरजीने मुटी शादे बाग जिते अजकल मुटी वाग गुर्दवारा है चर्ण पाये ता इत्थों फिर दखन देश जान समें माता सहीब कोर ने सद्गरू जिदे नाल जान दी इच्छा प्रगड कीती नांदेड विखे दशमेश पिता जी ने माता जी दी रहैश ले गुदावरी दे कंडे हीरा काड जिते उचेचा परवंद करवाया माता सहीब कोर ने इत्थे ही अपना टिकाना बना लिया इत्थे माता जी दा सवा पहर रात रहन देya इसनान करन पिछों नितनेम करदे आते संगत विच बैठ के कीरतन विक सुन दे कीरतन दी समापती पिछो संगता नू उपदेश दंदे गुरू जी ने अपना प्रलोक गमन दा समा नेडे वेके माता सैव का और नू दिल्ली विखे माता संदरी जी कोल पे जन दा संकल्प बना लेया अते उना नू अपने कमर कसे विचो पंज सस्तर खडगलतारी खंड़ा खंजर अते दो कटारां परदान कीते ते आखिया दिल्ली जिते अज कल गुरुदवारा माता संदरी जी से शोबत है उते आप सस्तरां दी सेवा कर दे रहे ने तने अम्ते सस्तरां दे दर्शन करके माता जी लंगर शक ले हकूमत ने एक वार फिर नमा मोड ले आ बहादर शापामे विखा दिखावा ही सी पर गुरु साब ते उन्हाने परवारदा आदर करदा लेया देखो बहादर शाह औरंग जेव दा पामे जेहो जा मर्जी सी पर बहादर शाह दा सुबा कुछ होर पर कारदा सी पर के दिने इस तों बाद जिड़ा गुरू साहवते उना दे परवारदा आदर करदा रहा पर उस दी मौत तों बाद फरक्शियर तक दे बैठा जिसने सिखांदे खिलाफ जुलम दी हने री चुला दिती जिस कारण दो में माता सुंद्री जी अते माता सैवक और दिल्ली चट के मुथरा चले गए फरक्शियर तों बाद सन 1799 इश्वी विच संगता दे सद्दे उते माता सैवक और जी अते माता सुंद्री जी फिर दिल्ली बापस आ गए शीरी करंगी तर जी जोती जोत्समान मगरों माता सैवक और जी ने संगता प्रती हुकम नामे जारी कीते संगत अते पंगत दी प्रतानू चालू रखके खाल साफ पंथ दी अगवाई कीती गई जिना विचों नौ हुकम नामें दा वेरबा उपलब्द है अपानू वेखन मिल जानदा है माता सहीव कार जी ने अपना अंतम समा नेड़े आया वेखके माता सुंदरी जी नो कलंगी तरगरू गोबन सिंह जी झी ने जो शस्तर अब जलन तो तुर्ण वेले माता सहीव कार जी दे सपर्ध की तेसान वो पंजे शस्तर उनना ने माता सुंदरी जी दे सपर्ध कर देते पंदरां अकतूबर 1734 भी दिन शुकर वारनों माता सैव का उर्टी ने अमर्त विले उटके शनान करन पिछो नितनेम कीता गुरू जी दे सस्तरां दे दर्शन करन उपरंथ अपना पंज पूत के शरीर त्याग दिता माता जी ने कुल संसारिक यातरा लगपाग पंजास साल कीती जिस विच गुरू गोवन सिंग जी ने जोती जोत समा जान उपरंद लगपागती साल खालसा कामदी कीती की शानदार अगवाई भी उस विच शामल है दिली तो माता सुंदरी माता साहव कौर ने मिलके सिख कौम दी अगवाई कीती हिना दे हुकम नामे आते 1726 लेके 1724 तक दिया तरीकां पंजा मिल दिया हना माता जी दी इच्छा मताबक आपदा संसकार बाला साहव दिली गुर्दवारे दे हाते विखे कीता गया माता साहव कौर जी वल्लों मिले पंज शस्तर माता सुंदरी कौर जी ने अपने देहांत 1727 समय अपने सेवक जीवन सिंग नो देके अदब नाल रखन दी आग्या कीती जीवन सिंग दी कौल ने इस शस्तर पंज पीडियां तक बड़ी शर्दा पावना नाल रखे पंजमी पीडी ने आत्मा सिंग ने पंथ दी इच्छाँन सारे शस्तर गुरुदवारा रकाव गंज दिली विखे अस्थापत कर देते गुरू मेलना विचकार गुरू पती नाल रेन दा सबनालो कट समा माता सहवकौर नो मिलया इस देबावजूद भी हो इतिहास विच गुरू मेल वज्जों सबनालो बद सतकारत अते महत्तम पूरण स्थान रख देहान माता सहीव कार जी दी पावन याद विच नंदेड महराश्टर विच हीरा काड़ दे कोल गुर्दवारा माता सहीव कार तक्त श्री दमदमा सहीव दे गुर्दवारा बाला सहीव दिली दे हाते विखे अजवी उनना दी यादगार काइम है अजवी अगर कुरु कोविन सिंग जी दा हत खाल से दी पिटते है ते माता सहीव कार दा हत खाल सा पंच दे सीजते है लोड है उनना दी दसी राते चलन दी सो प्यारेओ जे दर्शन करने होन ता कदे हजूर सहीव जाओं ता माता सहीव कार दा अस्थान बनेया है शस्तर भी पहेने ते उस्ता परवंद जिड़ा निहंग संगा दे कार सेवा ते उनना दे निगरानी हिट चल रहा है बड़ा ही सोना ते सुचज़ा ओ थे परवंद है कदे जाओं हजूर सहीव मेरे ख्याल विच जे मैं पुलदानी सोला स्तारा किलो मीटर दूर बाहर उना दा गुर्दवारा सहीव बनेया है माता सहीव का और माता सहीव देवावी आख दे दे हैं बड़ा ही सुन्दर ते रमनीक नजारा है कदे दर्शन करो ते मन खुश कि और एख दे जा पर्टक माता दे दर्शनों दे रहें बड़ी संग्तानी मंग सी के साननों ए इतिहास चाहिए था जी इदा जिकर करो ता अशीव दा जिकर कीता है सत्गरू जी करपा करन मिहरकरन तानगरू जी कोवन सम्गरुजी पूरी समुची टीम बलों आप जी नाब अे रापटा कैम कर दे होए आप जी अरदास कर दे हो कि तुसी हमेशा गुरू-नल जुड़े रहो आप जी दे उपर गुरूदिया मेरा इसे तरह बनिया रहन आप जी भी अरदास करे ओ इसे तरह आप जी दी खिदमत बिच लगे रहे आप जी नू सत्गरू जी गुर्शिखी जीवन नाम दान दी दात मेरे सत्गरू जी वक्षिशकरन वीडियो नू शेयर जरूर करेो लाइक कमेंट जरूर करेो तान गुरू गोबन सिंग जी चैनल नो सब्सक्राइब कर लवो ते बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेओ तान जो हर एक वीडियो दा नाटिफिकेशन तो हड़े तक पहला पहुंच सके अगे भी सब्सक्राइब जरूर अपने मित्तर दोस्तानों करवायो जी अको जी वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते